हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एकदम चटपटे नाश्ते की रेसिपी लेके आई हूँ, जिसे आप घर के ही कुछ ही सामान से आसानी से बना सकते हैं। बनाना भी इजी, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और यदि आप घर पे बनाएँगे तो सब कोई आपकी तारीफ़ें करते थकेंगे नहीं। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। तो आज हम इस रेसिपी को बनाएँगे कच्चे आलू से। उसके लिए क्या करना है, एक मीडियम साइज़ का आलू लेना है, कच्चा आलू लेना है। कच्चे आलू को अच्छी तरह से धो, छील के धो लें और छोटे-छोटे में कट करें। छोटे में कट करेंगे तो जल्दी पिसाता है। साथ में एक चम्मच दही डालेंगे। दही का टेस्ट आपको यदि पसंद है तो डालें और नहीं पसंद है ना तो स्किप भी आप कर सकते हैं। तो देखिए हमने पीस लिया है, पीस के इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। अच्छी तरह से पीसा है, थोड़ा सा पानी डाल के दो से तीन बार तो अच्छे से एकदम पिसा गया है। तो अब इसमें आलू और दही के मिक्सचर में डाल देना है दो चम्मच सूजी। नॉर्मल जो हम लोग रवा यूज़ करते हैं ना, वही वाला है। और साथ में ही डालेंगे दो चम्मच गेहूँ का आटा। गेहूँ का आटा डालने से क्या होता है, टेक्सचर बहुत ही बढ़िया आता है। और आप यदि बेसन डालना चाहते हैं तो एक चम्मच बेसन भी डाल सकते हैं। साथ में ही डाल देंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब क्या करेंगे, इसमें आधा गिलास पानी डालेंगे। पानी डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। घोल को बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना है और गाढ़ा भी नहीं, मीडियम रखना है। तो देखिए अभी तो ये बहुत ज़्यादा गाढ़ा लग रहा है क्योंकि सूजी डाला हुआ है, फिर सूजी पानी भी सोख करेगा तो और ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। तो क्या करेंगे, थोड़ा सा और पानी डालेंगे। पानी डाल के अच्छे से एक बार फिर मिक्स कर लेंगे। तो अब ये मिक्स हो गया है। मैं इसकी टेक्सचर दिखाती हूँ आपको कि बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं, पतला भी नहीं है। तो बस अब इसी तरह से इसे सेट होने के लिए 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट में अच्छी तरह से सूजी फूल जाएगा। तो अब एक मसाला बनाएंगे। उसके लिए क्या करेंगे, कढ़ाई में दो चम्मच सरसों का तेल डालेंगे और तेल को गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। तो तेल गर्म हो गया तो इसमें आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच सरसों डालेंगे और डाल के अच्छी तरह से दो मिनट के लिए क्रैकल होने के लिए छोड़ देंगे। तो अब ये क्रैकल हो गया है। तो अब इसमें क्या करेंगे, थोड़ा सा करी पत्ता डाल देंगे, यदि है तो ज़रूर से डालें, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और एक टुकड़ा अदरक जिसको हमने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है, आप चाहें तो बारीक काट के भी ले सकते हैं। और इसे अच्छी तरह से कुछ सेकंड के लिए भूनेंगे कि हल्का सा इसका टेक्सचर चेंज हो जाए अदरक का, बहुत ज़्यादा कलर चेंज नहीं करना है। तो भुन गया है। तो अब क्या करेंगे, एक कटा हुआ प्याज डालेंगे। बड़े साइज़ का प्याज है, यदि छोटे साइज़ का प्याज है तो दो प्याज लें, क्योंकि इसमें प्याज का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, इसलिए ज़्यादा क्वांटिटी में प्याज डालना है। तो प्याज भी हल्का सा कलर चेंज हो गया, थोड़ा सा सॉफ्ट भी हो गया है। बस इतना ही भूनना है, बहुत ज़्यादा जलाना नहीं है, ब्राउन नहीं करना है कि एकदम पूरा कलर चेंज हो जाए। तो अब इसमें डाल देंगे दो टमाटर जिसको हमने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है। आप चाहें तो आ, मिक्सी के जार में डाल के पीस भी सकते हैं, जैसा सुविधा लगे उस हिसाब से आप कर लें।
टमाटर डालने से क्या होता है कि इसका टेस्ट एकदम खट्टा खट्टा बहुत ही अच्छा लगता है। तो अब इसमें डाल देंगे नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, थोड़ा सा ही डालना है क्योंकि हमने सूजी में भी अलग से नमक डाला है। थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे रंगत के लिए और आधा चम्मच डाल देंगे धनिया जीरा पाउडर कि इससे अच्छा फ्लेवर आता है। और भी इसमें मसाला डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये प्याज इसमें डाला हुआ है। अब इन सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे और भूनेंगे भी। बहुत देर तक नहीं भूनना है, हल्का सा टमाटर का गीलापन, पानी सूख जाएगा ना तब तक भूनेंगे। तो अब ये मसाला बन के रेडी हो गया है, एकदम चटपटा स्पाइसी मसाला बना है। तो अब क्या करेंगे, गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। जब तक हमने मसाला बनाया तब तक ये सूजी भी पूरी अच्छी तरह से सेट हो गया। सेट होने के बाद आप देख सकते हैं टेक्सचर थोड़ा सा और गाढ़ा हो गया है। तो एक बार चम्मच से इस तरह से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से मिक्स करने से क्या होगा कि रेसिपी एकदम फुला फुला बनेगा, बहुत ही अच्छा टेक्सचर आएगा। तो और अच्छा टेक्सचर के लिए क्या करेंगे, चुटकी से एक चुटकी डाल देंगे बेकिंग सोडा, जिसको हम लोग मीठा सोडा कहते हैं। उसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, पानी डाल के फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे कि एकदम फ्लेम कंसिस्टेंसी रहेगी, एकदम अच्छी तरह से बैटर बन के रेडी हो जाएगा। तो अब ये बैटर बन के रेडी हो गया। चलते हैं फिर नाश्ता बनाने की ओर। तो नाश्ता बनाने के लिए क्या करेंगे, एक तवा लेंगे, तवा को हल्का सा गर्म करेंगे और उसमें एक चम्मच घोल डालेंगे और घोल डाल के इस तरह से चम्मच को गोल घुमाएंगे। एक बात का और ध्यान रखना है फ्रेंड्स, तवा को बहुत ज़्यादा गर्म ना करें। यदि बहुत ज़्यादा आप गर्म करेंगे ना तो क्या होगा, चिपकने लगता है, अच्छे से गोल नहीं होगा। तो हल्का सा सेट हो गया है तो इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे, तेल डाल के सीखने के लिए छोड़ देना है। अब क्या करेंगे, हल्का हल्का तेल डाल के इस तरह से फैला लेंगे कि पूरा अच्छे से तेल फैल जाए और नीचे सिक भी जाए। और गैस का फ्लेम मीडियम ही रखें, मीडियम फ्लेम में इसे सेकें। तो देखिए सीखने के बाद पूरी अच्छी तरह से हल्का हल्का कलर आ गया है, ब्राउन कलर का हो गया है। तो इसमें जो हमने मसाले को रेडी कर रखा था ना, उस मसाले को हल्का सा लेंगे और पूरे अच्छे से फैला लेंगे। बहुत ज़्यादा मसाला डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये इतना चटपटा और स्पाइसी मसाला रहता है ना कि थोड़ा सा ही आप डालोगे ना तो बहुत ही टेस्टी लगेगा, पूरा उभर के स्वाद आएगा। बस पतला लेयर में फैला लेना है। तो अब क्या करना है, इसे मीन्स निकाल के फोल्ड कर लेंगे। तो मैं आपको इसका टेक्सचर दिखाती हूँ कि बहुत ही ज़ोरदार आया। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा अच्छा एकदम साइन है। तो इस तरह से फोल्ड कर लेंगे डोसा की तरह। तो देखने में ज़ोरदार है ना, तो खाने में भी ज़ोरदार है। तो मैं अब इसे निकाल लेती हूँ, बाकी का भी सेम इसी तरह से सेक लेंगे। मैं एक पीस और सेक के रखी हूँ, आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर बहुत ही अच्छा है, एकदम साइन है और एकदम सॉफ्ट भी रहता है। आप थोड़ी देर और सेकेंगे तो और ज़्यादा ये क्रिस्पी हो जाएगा। तो आप मूंगफली या चने दाल की चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं या फिर इसे कट करके कट करके सर्व करने में देखने में ज़्यादा सुंदर लगता है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।